डीडवाना जिले में हरे सोने की क्रांति लाने के उद्देश्य से जिला कलेक्टर बालमुकुंद असावा के द्वारा एक सराहनीय पहल की गई है। जिला कलेक्टर के द्वारा पूरे जिले को हरा भरा करने के उद्देश्य से पूरे जिले में हरे भरे पेड़ पौधे लगाए जा रहे हैं। इसी के तहत आज जिला कलेक्टर की अगुवाई में संघन वृक्षारोपण कार्यक्रम आयोजित कर मेरा वृक्ष मेरा परिवार कार्यक्रम का आगाज किया गया है। शहर के मेगा हाईवे पर स्थित राजकीय खेल स्टेडियम में एक हज़ार पौधे लगाकर आज कार्यक्रम की शुरुआत की गई है और पूरे जिले में पाँच लाख से अधिक पेड़ पौधे इस सीजन में लगाए जाएंगे। जिला कलेक्टर बालमुकुंद असावा ने कहा, मुख्यमंत्री वृक्षारोपण महाअभियान के तहत मेरा वृक्ष मेरा परिवार अभियान की थीम के तहत पूरे जिले में वृक्षारोपण कार्यक्रम की शुरुआत आज से की गई है और पूरे जिले को हरा भरा करने के उद्देश्य से विभिन्न सामाजिक संस्थाओं का सहयोग लिया गया है और सभी संस्थाओं के सहयोग से पूरे जिले को हरा भरा किया जाएगा, जिसमें छायादार ऑक्सीजन जनरेट करने वाले पेड़ पौधे लगाए जा रहे हैं। और इस अभियान की शुरुआत के साथ में आमजन से ये भी अपील है कि आम जन ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाए ताकि पृथ्वी पर जीवन सुरक्षित हो सके। जिस तरह पेड़ पौधों की कमी के कारण विभिन्न तरह की कठिनाइयां सामने देखने को मिल रही है, इन कठिनाइयों का एक ही निवारण है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाए, उन पेड़ पौधों की देखभाल करें और उनको अपने बच्चों की तरह लालन पालन कर बड़े करें। आज के कार्यक्रम में जिला पुलिस अधीक्षक राजेंद्र कुमार मीना, नगर परिषद अधिकारी व अन्य विभागों के अधिकारी कार्यक्रम में मौजूद रहे और सभी ने सामूहिक रूप से वृक्षारोपण कार्यक्रम में सामूहिक रूप से वृक्षारोपण किया।
मुख्यमंत्री वृक्षारोपण महाअभियान 2024 के तहत हमारी तैयारी प्रारंभ हो चुकी थी। इसके तहत हमारे पीट्स भी तैयार थे। उसी अभियान के तहत आज मेरा वृक्ष मेरा परिवार की थीम के आधार पर डीडवाना जिले के अंदर सामूहिक वृक्षारोपण किया गया है और इसकी शुरुआत हमने यहाँ पे स्टेडियम से की है, खेल स्टेडियम डीडवाना में, जहाँ पे तीन हज़ार छायादार वृक्ष लगाए गए हैं। और इसके अतिरिक्त संपूर्ण जिले के अंदर सभी ग्राम पंचायतों के अंदर, जिला परिषद के अंदर, सभी सरकारी कार्यालयों के अंदर, सभी पार्क्स, नगर पालिकाएँ, रोड साइड्स, गौशालाएँ, सभी पे आज पौधे लगाए जा रहे हैं सामूहिक रूप से। क्योंकि मानसून प्रारंभ हुआ है तो ये सतत प्रक्रिया रहेगी और आगामी सात दिवस में हमें उम्मीद है कि हम अपने अभियान के तहत काफ़ी मात्रा के अंदर जिले में पौधे लगाएंगे।
ठीक है सर।